हेलो एवरीवन स्टूडेंट्स, इस छोटे से वीडियो में मैं आपको गाइड करूंगा Degree with Skills के बारे में। Most of the students twelfth के बाद देखिए डिग्री Course करते हैं, चाहे वो ह्यूमैनिटीज वाले बच्चे हों, कॉमर्स स्ट्रीम वाले हों, मेडिकल नॉन मेडिकल यानी साइंस वाले स्टूडेंट्स हों। बट ग्रेजुएशन करने के बाद एक प्रॉब्लम आती है कि नॉर्मली इजीली जॉब नहीं मिलती। क्यों ऐसा होता है देखिए, और हम कई बार बात करते हैं कि बेरोजगारी बहुत है, अनएम्प्लॉयमेंट बहुत ज़्यादा है। वो कब है? जब आपके पास सिर्फ डिग्री है और डिग्री से रिलेटेड रिक्विजिट जो भी रिक्वायर्ड स्किल्स हैं उन स्किल्स की कमी है। This is the age of globalization. आप जानते हैं सभी दोस्तों, बड़ी-बड़ी कंपनीज में बहुत सारी जॉब अपॉर्चुनिटीज हैं, लेकिन बड़ी-बड़ी कंपनीज जिनमें बहुत अच्छे-अच्छे पैकेजेस मिलते हैं, हाई इंसेंटिव्स मिलते हैं, वो सिर्फ उन कैंडिडेट्स को मिलते हैं जिनके पास डिग्री के साथ-साथ कोई Course या डिप्लोमा के साथ-साथ बढ़िया स्किल्स हों। क्योंकि जो कंपनीज आगे बढ़ती हैं, देखिए याद रखिए, वो आपकी नॉलेज, आपकी स्किल्स के बेस पर आगे बढ़ती हैं और उसी के बदले कंपनी आपको अच्छे पैकेजेस यानी अच्छे से कॉम्पनसेट करती है। तो दोस्तों याद रखिए, चाहे आप ह्यूमैनिटीज स्ट्रीम में हो, कॉमर्स स्ट्रीम में हो, चाहे साइंस स्ट्रीम में हो। फॉर एग्जांपल, कॉमर्स स्ट्रीम का कोई student B Com with accounting, B Com with finance, B Com with banking करता है, तो इन फील्ड से रिलेटेड उसकी स्किल्स साउंड होनी चाहिए, उसको अच्छी नॉलेज होनी चाहिए, फिर देखिए जॉब फटाफट मिलती है। इसी तरह साइंस के स्टूडेंट्स, आप जानते हैं this is the age of science and technology. इस एज में स्टूडेंट्स लाखों जॉब्स हैं और आगे भी होनी है। आज ही मैं एक न्यूज़पेपर पढ़ रहा था, जो भी सर्वे हुए हैं डिफरेंट एजेंसीज के, उसमें लिखा हुआ है अकेले भारत में लाखों जॉब्स स्किल्ड वर्कर्स के लिए, स्किल्ड एम्प्लॉइज के लिए होने वाली हैं आने वाले पांच से सात सालों में। और जो एग्जिस्टिंग एम्प्लॉइज भी हैं उनको भी अपनी स्किल को अपस्किल करने की जरूरत है, उसे एड ऑन करने की जरूरत है। इसका मतलब समझिए स्किल्स कितनी इंपॉर्टेंट हैं। यानी सिर्फ डिग्री लेने से काम नहीं चलेगा, डिग्री सपोर्टेड बाय स्किल्स होना बहुत जरूरी है। और सिर्फ एक बार स्किल लेने से भी काम नहीं चलेगा, अपनी स्किल्स को टाइम टू टाइम अपडेट करते रहिए, अपस्किल होते रहिए। अपस्किल का मतलब होता है एडवांस टेक्नोलॉजी के साथ जुड़िए, जो भी आपका पर्टिकुलर एरिया है उसमें अपने आप को अपडेट करें, एडवांसमेंट लाएं, ताकि बदलती परिस्थितियों के साथ साथ, चेंज्ड सर्कमस्टेंसेस के साथ साथ, ग्लोबल कंडीशंस के साथ साथ आप अपनी नॉलेज बढ़ाएं, उसी से आपकी वर्थ बढ़ेगी। तो एंड में इतना ही कहूंगा दोस्तों, याद रखना कि डिग्री जरूर लें आप, ग्रेजुएशन करें, पोस्ट ग्रेजुएशन करें, हाईली Qualified हों, लेकिन याद रखिए उसके साथ साथ जो भी फील्ड आपको पसंद हो, जो भी आपका सब्जेक्ट ऑफ स्पेशलाइजेशन हो, अपने आप को स्किल करें, अपस्किल करें, क्योंकि जॉब्स बहुत हैं, सिर्फ आप में स्किल होना बाकी है। इसका मतलब सिर्फ डिग्री से काम नहीं चलेगा, skills are more important comparatively. फिर देखिए अपनी वर्थ, आप कभी भी अनएम्प्लॉयड नहीं होंगे। और आप में से बहुत सारे स्टूडेंट्स जो अपनी स्किल्स को इम्प्रूव कर पाते हैं, टाइम टू टाइम अपडेट कर पाते हैं। अगर आप चाहते हैं कि आपको जॉब नहीं करनी तो घर बैठे भी वर्क फ्रॉम होम की बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज हैं दोस्तों, लेकिन वो कब? जब आप में पर्टिकुलर स्किल है और उस स्किल के बेस पर आप डिफरेंट बिजनेस, ट्रेड और इंडस्ट्रीज का बेनिफिट कराते हैं और बदले में आपको हाई फीस मिलती है, जैसे फ्रीलांसर्स होते हैं। तो उम्मीद है दोस्तों इस छोटे से वीडियो में आपको क्लियर हुआ होगा कि सिर्फ डिग्री नहीं, स्किल्स भी चाहिए। तो जो भी पर्टिकुलर एरिया आपको पसंद है उसमें डेप्थ में जाइएगा, स्किल हासिल कीजिएगा और उस स्किल को टाइम टू टाइम अपडेट और अपस्किल कीजिएगा। उम्मीद है ये छोटा सा वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, फ्रेंड्स और क्लासमेट्स के साथ शेयर कीजिएगा और चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।